Hello my beautiful souls, welcome to my YouTube channel Tarot with Shivi triple eight. Dear, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे से अपने नवा करें। चैनल पर आए तो रिक्वेस्ट करूंगी सब्सक्राइब करें इस चैनल को। वीडियो पसंद आता है तो लाइक this video. Start करते हैं हम आपकी रीडिंग, देखते हैं आपके PARTNER इस वक्त आपको लेकर क्या सोच रहे हैं, क्या उनकी करंट एनर्जीज हैं। ओके, आज हम ना रीडिंग इस पे करेंगे कि आपके PARTNER कल रात में क्या सोच रहे थे कि ठीक है, LATE NIGHTTHOUGHTS लेते हैं। सो यूनिवर्स प्लीज़ मुझे LATE NIGHTTHOUGHTS guide कीजिएगा। ओके, सो पर्सनल रीडिंग भी ले, ले सकते हैं आप, मुझे नंबर आपको दिखाई दे रहा होगा स्क्रीन पे। ओके, कल रात में आपके PARTNER की एनर्जी आपको लेकर क्या थी? First card we have playfulness and trust. आपके पर्सन को ऐसा लगता है कि इतने सारे इमेच्योर लोग हैं उनके आसपास, वो किसी को ट्रस्ट नहीं कर सकते और उनकी इमेच्योरिटी के बाद आप उन्हें ट्रस्ट नहीं कर सकते। ऐसा ये पर्सन कल रात में सोचने की कोशिश कर रहे हैं कि जिस लेवल की इमेच्योरिटी इस पर्सन ने आपको दिखाई है, उसके बाद आप इस पर्सन को ट्रस्ट नहीं कर सकते हो। और जितने इमेच्योर लोग इस पर्सन की लाइफ में अवेलेबल हैं इनके आसपास, ठीक है, ये पर्सन उनको ट्रस्ट नहीं कर सकते, ऐसा इनको लगता है, ठीक है ना। हम्म, यहाँ पर ऐसा भी फील हो रहा है जैसे ये पर्सन कल रात में ना अपनी एग्जिस्टेंस फाइंड करने की कोशिश कर रहे थे कि मैं यहाँ क्यों हूँ, मुझे यहाँ क्या ज़रूरत है रहने की, मैं यहाँ कर क्या रहा हूँ, मुझे करना क्या है, ठीक है, मतलब आ, मैं, मैं मैंने लाइफ क्यों ली, ठीक है, मुझे जन्म क्यों मिला। अपने आप से सवाल कि यूनिवर्स को तो मुझे जन्म देना ही नहीं चाहिए था, उन्हें मुझे यहाँ भेजना ही नहीं चाहिए था। जब अपनी लाइफ में आप बहुत ज़्यादा सारी चीज़ों से घिर जाते हो या फिर हार जाते हो या फिर आपकी लाइफ के अंदर आपको नहीं पता होता है कि आपके साथ क्या हो रहा है और क्यों हो रहा है, तब कहीं ना कहीं आप ऐसे सवाल करना स्टार्ट करते हो कि मुझे तो यहाँ होना ही नहीं चाहिए था, ये तो मेरी लाइफ होनी नहीं चाहिए थी, मुझे यहाँ क्यों भेजा, ज़बरदस्ती भेज दिया, या मेरी लाइफ में मुझे कुछ देना ही नहीं था तो यहाँ पर क्यों भेजा। इस तरह की एनर्जी इस पर्सन की कल रात की थी। ट्रस्ट इश्यूज इस पर्सन को बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं, लोगों की इमेच्योरिटी इस पर्सन के दिल पर ना बहुत ज़्यादा बोझ बनती जा रही है, ठीक है। जो आसपास लोग मौजूद हैं वो काफ़ी ज़्यादा इमेच्योर हैं या फिर उनके साथ ना मैच्योरिटी लेवल मैच नहीं करता आपके PARTNER का। इस पर्सन को लगता है कि सब बस अपनी ज़िंदगी में बस फालतू की बातें करते हैं और एक इमेच्योरिटी की ज़िंदगी जी रहे हैं। किसी के साथ भी बैठना इस पर्सन को बहुत ज़्यादा मैच्योरिटी फील नहीं कराता है। एक्चुअली यहाँ पर ये कि सब लोग अपनी ज़िंदगी के अंदर जो भी उनके पास है उसमें खुश हैं और एक साधारण सी ज़िंदगी जी रहे हैं, लेकिन उनके साथ एक डिफरेंट केस हो जाता है जिनके लाइफ में अवेयरनेस बढ़ रही है या फिर जिन्होंने बहुत सारे लाइफ लेसन्स को लर्न कर लिया है, उनकी लाइफ में उन्हें ऐसा लगता है कि बेबुनियादी चीज़ें हैं सारी, ठीक है। अब जैसे मतलब ऐसे समझिए, फॉर एग्जांपल आप किसी फ्रेंड के साथ बैठे हुए हैं अपने, और आप अपने फ्रेंड के सामने बैठे हुए हैं, तो आप जब बातें करेंगे, आप अवेयरनेस में आ चुके, मान लीजिए आप फाइव डी में आ चुके, तो आप, आपको बहुत सारी चीज़ों की नॉलेज हो चुकी है, आपके पास अवेयरनेस है और आपको बहुत सारी चीज़ों में सही गलत समझ में आता है, और आपको ऐसा लगता है कि जो सारी चीज़ें इस दुनिया में है, सारी चीज़ों में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनकी हमें कोई ज़रूरत नहीं है, फिर बहुत कुछ आपको रियलाइज़ होता है, राइट। अब आप मान लीजिए ऐसे किसी फ्रेंड के सामने बैठे हैं जो टोटली थ्री डी वाला है, ठीक है, तो आपको पता है क्या फील होगा, आपको ऐसा फील होगा कि इंसान टोटली इमेच्योर है आपके सामने, ठीक है। इमेच्योर उसमें क्यों फील होगा आपको, वो तो अपनी जगह बिल्कुल सही है, आप भी एक समय बिल्कुल वैसे ही थे। अभी आपको क्यों फील हो रहा है इमेच्योर, बिकॉज आपकी अवेयरनेस बढ़ गई है, आपके अंदर कुछ जाग गया है, आपके अंदर कुछ आ, ऐसा हो गया है जो पहले नहीं था, आपके अंदर कुछ परिवर्तन हुआ है, इस वजह से आपको वो इंसान ना पहले की तरह नहीं लगेगा, या फिर आपको लगेगा कि फालतू बा-, बात कर रहा है, कितनी मैच्योरिटी है, कैसे पागलों की तरह हंस रहा है, कैसे पागलों की तरह बोल रहा है। ऐसे ही पहले आप भी थे, आप भी ऐसे ही हंसते थे, ऐसे ही बोलते थे, ऐसे ही खुशनुमा रहते थे, ऐसे ही कुछ भी बोलते थे, किसी की भी अ, बात कर देते थे या फिर किसी की भी बैक बिचिंग कर देते। जब हम नॉर्मल थ्री डी लाइफ में होते हैं तो हम बहुत ज़्यादा किसी की you know, अ, किसी के बारे में बोल देते हैं, किसी फ्रेंड के बारे में बोल देते हैं, हम इतना नहीं सोचते कि हम इसके बारे में नहीं बोलना चाहिए या फिर हमें बहुत ज़्यादा नेगेटिव टॉक नहीं करनी चाहिए। कुछ लोग होते हैं बिल्कुल भी नहीं करते हैं, लेकिन हाँ ये होता है कि जब आप थ्री डी में होते हो तो मान लीजिए आपके चार फ्रेंड करें तो एक आध बात आप ज़रूर बोल देते हो, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन जब आप फाइव डी में आ जाते हो तो आप अवॉइड करते हो, आप टोटली अवॉइड करते हो ऐसी कॉन्वर्सेशन में बैठना, ऐसी जगह पर बैठना जहाँ पर बहुत ही बैक बिचिंग होती हो या फिर आ, मतलब आ, लोगों की बुराई होती हो। एक तो पहले आपको वो चीज़ अच्छी नहीं लगेगी तो वहाँ बैठना भी आप पसंद नहीं करोगे। फिर जैसे जैसे आप बैठ जाओगे तो आप कुछ बोलोगे नहीं, मुंह नहीं खोलोगे अपना, या फिर आपने मुंह खोल दिया तो सारे उठकर भाग जाएंगे, क्योंकि आप जब बोलोगे तो फिर आपको लग, लोगों को लगेगा यार फालतू का ज्ञान दे रहा है इंसान। देखिए ठीक है, अब आपके पास ज्ञान आ रहा है तो क्या करोगे, ज्ञान दोगे ही आप, ऑब्वियसली बात है, जब आप दोगे तो आपके चार फ्रेंड्स और बोर हो जाएंगे, ठीक है ना। तो वो एनर्जी यहाँ पर निकल कर आ रही है, जैसे आपके PARTNER को ना इमेच्योर लगते हैं सारे। क्यों इमेच्योर क्यों लगते हैं? बिकॉज इस पर्सन के अंदर अवेयरनेस बढ़ रही है और इस पर्सन को सब पर ट्रस्ट इश्यूज भी होते हैं, क्योंकि उस वक्त आपको ट्रस्ट इशू इसीलिए हो जाता है क्योंकि आपको ऐसा लगता है कि ये आपकी बात ना तो समझ सकता है, ना ही आपको सलाह दे सकता है। एक थ्री डी का इंसान जो थ्री डी मटेरियलिस्टिक लाइफ में टोटली बिजी है, वो फाइव डी के इंसान को क्या ही you know चीज़ें समझाएगा, या फिर वो उसको क्या ही ज्ञान देगा, या फिर वो उसे क्या ही रिस्पॉन्स करेगा। जब भी कोई आप बत, बताने जाओगे अपनी बात किसी इंसान को कि यार मेरे साथ ऐसे ऐसे हो रहा है, ठीक है, मेरे साथ इस तरीके के एक्सपीरियंस हो रहे हैं, मुझे हॉरर ड्रीम्स आ रहे हैं, मुझे इस तरह की चीज़ें दिखाई दे रही हैं, कुछ भी आप ऐसी चीज़ें बताओगे तो इंसान को, इंसान आपको पता है क्या बोलेगा, यार तुझे साइकेट्रिस्ट की ज़रूरत है, तू अपने आप को दिखा, कहीं पर दिखा, अच्छा इलाज करा अपना। क्यों? क्योंकि उन लोगों को कुछ समझ में नहीं आएगा जो भी चीज़ आप फेस कर रहे हो। ये सिर्फ उसको समझ में आएगा जो आपके लेवल का है, या फिर जो इस जगह पर है, या फिर जो इस बात से गया है, सिर्फ वही आपको बहुत अच्छे से समझ सकता है, ठीक है। इसी वजह से काउंसलर्स की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पर वो एनर्जी निकल कर आ रही है, आपके PARTNER को भी काउंसलर की ज़रूरत है, क्योंकि इस पर्सन को बहुत ज़बरदस्त ट्रस्ट इशू कल रात में लोगों के ऊपर थे। इनको ऐसा लग रहा था कि मैं अपनी बात किसी के साथ शेयर भी नहीं कर सकता, मैं किसी को कुछ नहीं बता सकता, ठीक है। और पॉसिबिलिटी इस पर्सन को ऐसा लगता है कुछ है नहीं, ठीक है, कोई है ही नहीं आसपास ऐसा जिसको मैं बोल दूं तो जो मेरे लिए व्यवस्था कर दे, या फिर जो ये सोचे कि इंसान बस इतना बोल रहा है तू ज़्यादा सोच रहा है या ज़्यादा सोची ऐसा मत सोच, ठीक है, तू ज़्यादा सोच रहा है ज़्यादा सोच रही है ऐसा मत सोच, ठीक है। लोग यही गाइड करते हैं क्योंकि उनको उतना ही समझ में आ रहा होता है। इसके अलावा यहाँ पर एनर्जी है बर्डन की, कंडीशनिंग की। आपके जो PARTNER है ना, इनकी लगातार कंडीशनिंग हो रही है। मैंने आपको बताया था ना इस पर्सन को ऐसा क्यों फील हो रहा है, ऐसा इसीलिए फील हो रहा है क्योंकि देखो यहाँ पर भेड़ों के बीच में आपको लॉइन नजर आ रहा होगा, तो ऑब्वियसली बात है आपके PARTNER के अंदर अवेयरनेस जागी, अवेयरनेस जागी इट मीन्स कि पर्सन चेंज हुए हैं, चेंज हुए हैं तो इनको इनकी बातें नहीं समझ में आएंगी। जो वाइट भेड़ है ना, ये शीप जो है, वो शीप की बातें इस पर्सन को समझ में नहीं आएंगी, ठीक है, क्योंकि इनके अंदर कुछ अलग ही पक रहा है, इनके अंदर कुछ अलग ही चल रहा है। इनको चाहिए इनके जैसा इंसान जो इनकी तरह इन्हीं की लैंग्वेज में बात करे, ओके। इसके अलावा यहाँ पर बर्डन की एनर्जी लगातार इस पर्सन के ऊपर दुनिया भर का जो बोझ है ना, अब जब अवेयरनेस जागती है तो ये भी जागता है कि मुझे अननेसेसरी के बर्डन नहीं लेने हैं। देखो यूनिवर्स आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने के लिए मना कभी नहीं करता, उसने ही आपको कार्मिक रिलेशंस दिए हुए हैं। हर व्यक्ति जो आपकी ज़िंदगी में है उसके साथ कोई ना कोई कर्म संबंध है आपका, ठीक है। तो कार्मिक रिलेशंस आपको मिले हैं यूनिवर्स की तरफ से ही। तो यूनिवर्स कहता है कि रिस्पॉन्सिबिलिटी लो, लेकिन यूनिवर्स ये नहीं कहता है कि सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आप लेकर you know आप सेल्फ लव को शून्य कर दें अपने अंदर से, या फिर आप अननेसेसरी लोगों का बोझ ढोएं, ठीक है। एक होता है रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना, ठीक है, वो आपको लेनी पड़ती है। एक होता है अननेसेसरी का बोझ ढोना, ठीक है। अननेसेसरी का जो बोझ ढोना होता है ना, वहां पर आप ये कह रहे हो तू कुछ मत कर मैं तेरा सब कुछ कर दूंगा, तू कोई जॉब मत कर मैं तेरी जॉब, मैं तेरे लिए सब कुछ कर दूंगा, इसको बोलते हैं बोझ ढोना या फिर इसको कहते हैं बर्डन लेना, ठीक है। हेल्प करना उसे बोलते हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना वहाँ बोलते हैं जहाँ पर आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आपको इस व्यक्ति के लिए इतना काम करना है तब तक जब तक ये इंसान अपने पैरों पर खड़ा नहीं हो जाता, ठीक है, या फिर ये करने नहीं लगता, या फिर उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो अपने लिए कर नहीं सकते उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी को लेना रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना कहते हैं। और बाकी जो कर सकते हैं अपने लिए, अपने अपने हाथ से खा पी सकते हैं, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना बर्डन कहलाता है, ठीक है, बोझ कहलाता है। आप सामने वाले को अपाहिज बनाने की कोशिश कर रहे हो बेसिकली।
ठीक है ना। तो यहाँ पर वो एनर्जी आ रही है। इसके अलावा ना यहाँ पर एनर्जी है कंपैरिजन एंड क्रिएटर। आपके PARTNER जो हैं वो कहीं ना कहीं आपका कंपैरिजन और लोगों से करते हैं। आप तो अपनी लाइफ के क्रिएटर बन चुके हैं। जब आपने अपने आप को फियर से मुक्त कर लिया, बहुत सारी चीज़ों से मुक्त कर लिया और फ्रीडम की ज़िंदगी जब आप जी रहे हो तो आप अपनी लाइफ के अंदर क्रिएटर हो। आपका कंपैरिजन बहुत सारे लोगों से किया जाता है, बहुत सारे लोगों से किया जाता है, बहुत सारे लोगों से। लेकिन कंपैरिजन करने के बाद भी इस पर्सन को रिजल्ट शून्य मिलता है, क्योंकि आपसे जो हारमोनी फील हो रही है, लव फील हो रहा है, वो कहीं और नहीं फील हो रहा है, ठीक है ना। तो आपकी कंपैरिजन किसी के साथ भी कर लिया जाए, धरती में, दुनिया में, कहीं पर भी, ठीक है, आपका कंपैरिजन कोई भी निकल कर नहीं आता है, क्योंकि आपके PARTNER को ऐसा लगता है कि जो वो आपके लिए फ़ील करते हैं, जितनी हारमोनी वो आपके लिए फ़ील करते हैं, उतनी हारमोनी वो किसी और के लिए फ़ील नहीं कर सकते, और ये कटु सत्य है, ठीक है ना। इस पर्सन को ऐसा फील होता है, कल रात में भी ये फील हो रहा था, एंड हर बार इस पर्सन के अंदर वही चीज़ें आ जाती हैं कि जो कुछ किया है सब मैंने ही किया है, मेरी वजह से हुआ है। सो गिल्ट बहुत स्ट्रॉन्ग बढ़ता है। गिल्ट की एनर्जी जो मैं कहती हूँ कि हमेशा निकल के आती है, इट मीन्स कि आपके PARTNER के अंदर गिल्ट बहुत ज़्यादा बढ़ता है कि जो हुआ मुझसे हुआ, जो किया मैंने किया, मेरी वजह से सब कुछ हुआ हुआ है, ठीक है। ये कल रात में इस PARTNER की एनर्जी थी। लेट्स सी, कल रात में तीन चार बातें हैं जो पर्सन बहुत ज़्यादा सोच रहे थे। पहली बात कि पर्सन आपकी क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जी है, तो ये जो हमेशा सोचते रहते हैं वो आपके प्यार के बारे में लगातार सोचता है भाई आपका PARTNER। आप कहते हो मैम उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ऐसा नहीं है, दिखाता नहीं है वो इंसान, दिखाता नहीं है क्योंकि उसके ऊपर जिम्मेदारियां हैं, या फिर आ, वो अपनी लाइफ के अंदर, देखो जिसको आपसे फ़र्क नहीं पड़ता होगा ना वो आपकी लाइफ के अंदर लौट कर नहीं आएगा। इस चीज़ मैं बता देती हूँ, जो इंसान आपकी लाइफ के अंदर लौट कर आ रहा है ना उसे कहीं ना कहीं फ़र्क तो पड़ता है। जो इंसान आपकी जिसे आपसे कोई लेना ही देना नहीं है, जिसे आपसे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता है, वो एक बार आपको ब्लॉक करेगा और फिर कहीं और बहुत दूर चला जाएगा आपसे और आपकी लाइफ में कभी लौट कर नहीं आएगा, क्योंकि वो अपनी लाइफ में बहुत खुश है। तो अगर वो अपनी लाइफ में खुश है तो आपकी लाइफ में नहीं आएगा, नहीं लौटेगा। लेकिन अगर जो लौट लौट कर आ जाता है, अपने आप का दुखड़ा रोने लगता है आपके सामने, या फिर अपनी आप बीती सुनाता है, या जिसकी बात सुनकर उसको देखकर आपको ऐसा फील होता है कि अपनी लाइफ में खुश नहीं है, इट मीन्स कि वो वास्तव में खुश नहीं है, ठीक है। तो पहली चीज़ जो कल रात में ये पर्सन सोच रहे थे वो है आपका लव, जिसके बारे में ये पर्सन हमेशा ही सोचते रहते हैं, जो हमेशा ही निकल के आता है।
तीन चार चीज़ें जो मैंने आपको बताया कि सोच रहे हैं, उसमें से दूसरी चीज़ है अपना फैसला, टू ऑफ वॉन्ड्स, जहाँ पर ये पर्सन हमेशा अपने फैसले को लेकर पछताते हैं। आज भी, मतलब कल रात भी ये पर्सन अपने फैसले को लेकर स्ट्रांगली पछता रहे थे कि इनको फैसला गलत ले लिया इस पर्सन ने, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर भी एक सवाल आता है कि क्या आ, कोई इंसान की नियति में अगर चीज़ें नहीं लिखी हैं तो फिर भी क्या हो जाती हैं, घट जाती हैं। देखिए, नियति में लिखा तो होगा, ऐसा नहीं हो सकता कि लिखा ना होगा, लेकिन ऐसे नहीं लिखा होगा, हो सकता है कुछ अलग तरीके से लिखा हो, ऐसा हो सकता है। जैसे कई बार ऐसा होता है कि आपकी लाइफ के अंदर कुछ प्लैनेट्स हैं जो ये बताने की कोशिश करते हैं कि जब ये आ, अब इनका ट्रांजिट होगा या इनकी महादशा अंतर्दशा आएगी तो आपको ये वाले लेसन्स मिलेंगे या फिर इन चीज़ों पर आपको टेस्ट किया जाएगा। अब ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि उस समय पर आप अपना टेस्ट कैसे देते हैं या फिर उस समय पर आप अपना बिहेवियर कैसा रखते हैं, उस समय पर आप किस तरीके से रिस्पॉन्स करते हैं। तो वो आप आते ही प्लैनेट आपको टेस्ट करेगा। अगर आप उसके प्लैनेट के टेस्ट में पास हो गए, ठीक है, और आपने अच्छे से रिस्पॉन्स कर दिया या फिर आपने अपनी सारी चीज़ों को बहुत सही तरीके से दिखाया, तो हो सकता है कि चीज़ें बिल्कुल वैसे ना हों, ठीक है, आपको राहत मिल जाए उन चीज़ों में, ठीक है। या फिर आपके कर्म अच्छे थे तो यूनिवर्स ने आपको गाइड कर दिया या फिर आपने कोई पूजा पाठ करा ली, ठीक है, तो आप बच गए। लेकिन अगर आपकी लर्निंग बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, यूनिवर्स देख रहा है कि बिना तुम लर्निंग के नहीं सीखोगे या बिना थप्पड़ खाए तुम नहीं सीखोगे, तब तो फिर चीज़ें बिल्कुल वैसी होंगी या उससे भी बहुत ज़्यादा बदतर हो सकती हैं। तो मैंने जैसे बताया था कि कर्म जैसा आप करते हो उसका फल भी बिल्कुल वैसा ही बनता है। तो ये तो कर्म के ऊपर निर्भर करता है कि उस समय जब वो चीज़ें आई प्रारब्ध से आपके ऊपर, तो आपने उस वक्त क्या रिस्पॉन्स किया या फिर कैसे कर्म किया, उसके अकॉर्डिंग आपका रिजल्ट बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पर वो एनर्जी निकल कर आ रही है कि आपके जो PARTNER हैं, आपकी लाइफ के अंदर ये चीज़ें होनी तो थी, लेकिन ये कितनी भयावह रूप में होनी थी ये इस पर निर्भर करता था कि आप लोग रिस्पॉन्स कैसे करोगे, ठीक है। आपके PARTNER ने रिस्पॉन्स ही गलत किया, यानी कि इन्होंने चॉइस ही गलत बनाई। अब ये चॉइस कैसे, जब हम कहते हैं कि करता भी तू है कराता भी वही है, तो फिर चॉइस आपके PARTNER ने कैसे बनाई? ऐसे क्योंकि आपके PARTNER को लड़ने की ज़रूरत थी। अगर आपके PARTNER की अंतर मन की सारी चीज़ें बहुत पॉजिटिव, अच्छी और क्लियर होती तो इनका जो फैसला होता है यूनिवर्स इनसे कहता है कि आप राइट ही पाथ चूज करेंगे। लेकिन क्योंकि क्योंकि इस पर्सन का जो फैसला है वो अंदर से ही गलत था, यानी कि अंदर से ही क्लियर नहीं है, अंदर से ही इनके मन में चीज़ें चल रही हैं, नकारात्मकता चल रही है, आपको लेकर गंदे विचार चल रहे हैं या फिर आपके बारे में कुछ गलत सोच रहे हैं, तो ऑब्वियसली बात है यूनिवर्स इन्हें राइट पाथ चूज नहीं करने देगा, या फिर वो कहेगा तू लेफ्ट पाथ चूज करके पहले लर्निंग कर अपनी, ठीक है ना। तो इस तरीके की एनर्जी आ रही है। एट ऑफ पेंटिकल्स, कल रात में ये पर्सन अपने करियर के बारे में बहुत ज़्यादा फोकस थे या फिर मतलब करियर के बारे में बहुत ज़्यादा टेंशन में थे, ज़्यादा सोच रहे थे। इसके अलावा पेन तो है ही, देखो दुनिया का दिया हुआ दर्द, टेन ऑफ शॉर्ट्स, तो कल रात में दर्द से भी बहुत ज़्यादा निकल रहे थे। ऑल्सो इस पर्सन को लग रहा है सारे काम बहुत स्लो हैं, या कई कई बार इसको ऐसे भी बोल सकते हैं कि इस पर्सन का ज़िंदगी जीने का मन नहीं करता, ठीक है, ये भी यहाँ पर एनर्जी निकल के आ रही है।
उसके बाद ये कल रात में ये जो PARTNER है आपके वो कहीं ना कहीं इस चीज़ के बारे में भी सोच रहे थे कि इन्होंने आपके साथ साथ किसी तीसरे इंसान के साथ भी गलत कर दिया है, ठीक है। अगर ये उनको नहीं लाइफ में चाहते थे तो उन्हें अपनी लाइफ में लेकर आना नहीं चाह नहीं चाहिए था। ये भी कल रात में ये PARTNER सोच रहे थे। ओके, सो ये आपकी रीडिंग निकल कर आई है। पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो like this video, subscribe my channel. Thank you guys.